नमस्कार दोस्तों, आप सभी का इन्वेस्टिंग क्लब से चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, जिस तरीके से अमेरिका और जापान में फ्रैक्शनल शेयर की ट्रेडिंग होती है, उसी की तर्ज पर भारत में भी बहुत जल्द फ्रैक्शनल शेयर के ज़रिए आप किसी शेयर को खरीद या बेच सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले यह बात कर लेते हैं कि फ्रैक्शनल शेयर क्या होते हैं। दोस्तों, जब आप दूसरे देश जैसे अमेरिका हो गया, जापान हो गया, अगर आपको किसी शेयर पे निवेश करना है, किसी शेयर को ख़रीदना रहता है, तब आप उस शेयर में बहुत कम पैसे से भी निवेश कर सकते हैं। जैसे मान के चलिए, अगर किसी शेयर की कीमत यूएसए में हज़ार रुपये है और आपके पास केवल सौ रुपये है, तो आप तब भी उस सौ रुपये से उस कंपनी के शेयर में जो है वह निवेश कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको सौ रुपये देकर जो है उसके फ्रैक्शनल शेयर जो है वह खरीदने होंगे। दोस्तों, शेयर का मतलब होता है कंपनी का एक हिस्सा और फ्रैक्शनल शेयर का मतलब होता है कि उस एक शेयर का भी हिस्सा। यानी जब आप एक हज़ार रुपये के शेयर को फ्रैक्शनल शेयर के ज़रिए सौ रुपये में ख़रीदते हैं, तब आपको उस एक शेयर का दसवां हिस्सा जो है वह मिलता है। यानी अगर कंपनी पर आपकी हिस्सेदारी की बात करें तो एक शेयर की जितनी हिस्सेदारी है उसके दसवां भाग जो है आप उस शेयर के हिस्सेदार होते हैं। दोस्तों, फ्रैक्शनल शेयर का कॉन्सेप्ट जो है वह पुराना है और बहुत से लोग यूएसए शेयर मार्केट में इसी वजह से निवेश करते हैं क्योंकि वहाँ पर फ्रैक्शनल शेयर जो है वह उसके ज़रिए आप निवेश कर सकते हैं। वरना देखिए दोस्तों, वहाँ की जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ हो गया जैसे फेसबुक, ट्विटर वगैरह हो गया, इन सारी कंपनियों का शेयर जो है बहुत महंगा है। और साथ ही साथ अगर आप इसको डॉलर टू रुपी टर्म में कन्वर्ट करेंगे तो इसकी कीमत जो है वह और भी बहुत ज़्यादा हो जाती है। लेकिन अगर आप फ्रैक्शनल शेयर के ज़रिए जो है इसमें सौ रुपये की कीमत से भी किसी शेयर को खरीद सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब यह बात कर लेते हैं कि फ्रैक्शनल स्टॉक को ख़रीदने से किस तरीके के फ़ायदे होंगे। दोस्तों, भारत में अभी शेयर की निवेश की न्यूनतम इकाई एक शेयर है। यानी अगर आपको किसी कंपनी में निवेश करना है तो आपको कम से कम एक शेयर जो है वह खरीदने होते हैं। छोटी कंपनियां हो गया जैसे आईटीसी वगैरह हो गया, इस पर तो हर कोई जो है वह ख़रीदारी कर सकता है। लेकिन जो बड़ी कंपनियां हैं यानी जिनके शेयर की कीमत जो है बहुत अधिक कीमत पर ट्रेड होती है, जैसे एमआरएफ हो गया, हनीवेल हो गया या एक हज़ार रुपये से ऊपर के जो शेयर है, जैसे टी सी एस हो गया, रिलायंस हो गया, इन शेयरों को नॉर्मल रिटेल व्यक्ति बहुत महंगा है यह सोचकर जो है वह नहीं खरीद पाता है, या उसके पास इतने पैसे होते भी नहीं है कि वह उस शेयर, उस पैसे से एक शेयर जो है वह खरीद सके। जैसे अगर अभी वर्तमान समय में बात करें तो एम आर एफ कंपनी का शेयर जो है वह पैंसठ हज़ार रुपये से ऊपर है और एक समय तो में तो यह करीबन पंचानवे हज़ार तक जो है वह चला गया था। लेकिन एक रिटेल निवेशक के टोटल पैसा जो है वह करीबन साठ सत्तर या कई बार तो लोग जो है दस हज़ार रुपये से भी निवेश करते हैं। तो इसका फ़ायदा ऐसे शेयर निवेशकों जो है उनका होगा। इसके अलावा fractional share जो है एक शेयर का अंश होता है, यानी अगर आप जितना रुपए से किसी शेयर में निवेश करना चाहते हैं उतने रुपए से उस शेयर में निवेश कर सकते हैं। जैसे मान के चलिए अगर आप एक पोर्टफोलियो बनाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि हर से दस शेयर रखकर हर शेयर में करीबन पाँच पाँच सौ रुपये निवेश करेंगे, तो ऐसे में जो कम कीमत के शेयर है, जैसे मान लीजिए जिस कीमत की जो शेयर जो है वह दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये या पाँच सौ रुपये है, तो उसमें तो आप आसानी से ख़रीद लेंगे। लेकिन अगर कोई अच्छी कंपनी है और उसकी कीमत जो है वह ज़्यादा है, जैसे दो हज़ार रुपये या चार हज़ार रुपये, तो ऐसे में आप उस पोर्टफोलियो के अकॉर्डिंग जो है अपना पोर्टफोलियो नहीं बना पाएंगे। तो ऐसे में अगर fractional share होगा तो हर पाँच सौ रुपये से किसी भी शेयर में जो है आप निवेश कर सकते हैं। दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी के अभी सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।